यह वाला पास्ता हमने लिया है इस तरह से और अब हम एक बरतन में पानी पॉयल करेंगे गैस पिचड़ाया उसमें एक चमच वाइल डाल दिया है और थोड़े से नमक डालने के बाद वह पास्ता जो हमने रखा था वह डाल दूंगी और पास्ते को अच्छे से हम बॉयल कर बहुत ही क्रिक्सपी है वह अधर पास्ता बॉयल हो रहा है इस अधर हमने सब्जियां काट लिया सिम्ला में स्टमाटर प्याज लास्दन और हरी मिट्ची लिया हमने सबको लंबे-लंबे पतले पतले टुकड़ों में हमने कट कर लिया था देख सकते हैं पास्ता बेमारा बॉयल पास्ता रेडी है अब हम सब्जियों को फ्राइ करेंगे तब पास्ता उसमें डालेगे फिर से हमने गयास पे कढ़ाई चड़ाया है कढ़ाई में दो चम्माट तेल डालेंगे सो रिफाइन वाइल डाले यह सर्सो तेल कुछ भी डाले अब हमने रिफाइन वाइल बढ़े तो फ्राइ हो जाए उसके बाद हम प्याज एक बड़ा से प्याज था इसे हमने इस ततरह से रफली चौप्ट किया था वो डालूँगी और प्याज हम सीमला मिर्च भी डाल देंगे सीम्ला मिर्च प्याज थोड़ा पकने में टाइम लगते हैं लिग पहले डाल रखेशा ज़साम करने देगा अचै के बारी है कि आगे हमें सारे सौसिस भी डालने है चैने से मिक्स और फ्लेम लो करके हमें को से तोड़ा छिए तो देख सकते हैं तो बारीज ती नहीं से यह दोलिट यह तो नहीं डालें तो देख सकते हैं इसमें हमने खूब सारी सब्जियां यूज किया है, इस तरह से एक बार जरूर यह ट्राइ करें, इसके बाद में थोड़ा सा जीरा पॉडर डाला है, उसमें पास्ता है, तो पास्ता मसाला तो बनता ही है, और इसे अच्छे से करेंगे मिक्स, पास्ता मसाल करके रखा तब डाल देंगे, इसके उपर से थोड़ा से पास्ता मसाला और डालेंगे अभी, और यहां पर हम थोड़़े से Soya Sauc Sauc चारे डालेंगे, एक चंबाच सोया सॉस एक चमच ग्रीन चिल्ली सॉस जाला हैं और एक चंबाच टोमैटो सॉस, सो यह तीन सॉसे तो य और डालें, अब हिन सबको अच्छे से करेंगे, हम मिक्स और निया अठीप स्थीज तार रीव लूश कर तेतने श्दुक्त, आब हम लोग ने हो बीच और टेस्ट ही और इसमें आप अपने मन के और भी सब्जी आन चाहें तो बंदागों भी बगर भी डाल सकते हैं तो अमने सिवला मिट प्याजिंडा सीव डाला था और हम इसे सर्फ करेंगे आपको हमारी रेश्पी कैसी लगते है जरूर बताईएगा अच्छी लगते है और आप आपको हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीज cling transf इज़ा और हमें सपोर्ट किजिएगा और हमारी रेश्पी को फूल睤 दु Dabei